हेलो एवरीवन, आज है थर्ड नवंबर और आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Suzlon Energy के बारे में। कल इनके नंबर्स आए थे और अच्छे नंबर्स थे और पिछले कुछ टाइम से अगर आप देखोगे तो सुजलॉन के नंबर्स में इंप्रूवमेंट आया है, कंपनी के फंडामेंटल्स में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट आया है, डेट को इन्होंने ऑलमोस्ट चुका दिया है और यही वजह भी है कि भैया शेयर लगातार दौड़ रहा है। इतना ही नहीं, बड़े बड़े फंड हाउस एंट्री करते हुए नजर आए हैं यहाँ पर। तो बातचीत करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, सुजलॉन का शेयर चौंतीस रुपये पर है और आज पाँच परसेंट की अपर सर्किट लग चुकी है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो सत्ताईस परसेंट की तेज़ी है। बड़ी रफ्तार आई थी, थोड़ा सा करेक्शन भी बना, फिर से तेज़ी इसने पकड़ ली। और जहाँ तक बात करें पिछले एक साल की, तब तीन सौ पच्चीस परसेंट का ग्रोथ है। और एक्चुअली में देखा जाए तो ये जो ग्रोथ आया है वो पिछले छः महीने में आया है, क्योंकि आठ रुपये का शेयर था मई महीने तक और उसके बाद तेज़ी बनी है और लगातार भागा है ये। और अभी भी कह सकते हैं पिछले एक साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पर है ये। जब भी गिरा है बहुत ही मिनिमम गिरावट आई है, वापस से तेज़ी पकड़ ली है, फिर वापस थोड़ा बहुत गिरा है, वापस से तेज़ी पकड़ ली है, वापस थोड़ा बहुत गिरा है, वापस से तेज़ी इसने दिखा दी है। और जहाँ तक पिछले पाँच साल का ग्राफ देखो तो भैया पाँच सौ परसेंट का ग्रोथ है और ऐसी तेज़ी भैया पहली बार आई है। और देखो, आने की वजह भी सिंपल सी है कि फंडामेंटल्स इंप्रूव हुए हैं इनके, डेट को ऑलमोस्ट इन्होंने चुका दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। और आगे भी कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी ऐसी एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि कंपनी जो है वो अब ग्रोथ की तरफ नहीं प्रॉफिट की तरफ जा रही है। अगर नंबर्स की बात करें हम, जो कि अच्छे आए हैं, एक हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ की इनकम हुई है इनकी, जो इससे पहले के क्वार्टर में एक हज़ार तीन सौ साठ करोड़ की थी, तो तेज़ी है, इनकम बढ़ी है इनकी। पिछले साल एक हज़ार चार सौ चालीस करोड़ के आसपास ही थी, तो थोड़ी बहुत गिरावट उसके कंपैरिजन में है, लेकिन मार्जिन में इंप्रूवमेंट आया है, ये सीधा सीधा हम देख सकते हैं। एक सौ दो करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि पह, इससे पहले के क्वार्टर में सौ करोड़ था और पिछले साल इसी क्वार्टर में भले इनकम ज़्यादा थी लेकिन फिर भी प्रॉफिट था वो मुश्किल से पचास करोड़ के आसपास सिमटा हुआ था। तो कह सकते हैं कि हाँ चलो बेहतर चीज़ है यहाँ पर इनके लिए। लेकिन हाँ, एक चीज़ यहाँ पर मैं एक ऐड करना चाहूँगा कि देखो, बेहतर चीज़ यहाँ पर यही हुई है कि जो कंपनी है ना वो अब प्रॉफिट की तरफ जा रही है, ना कि ग्रोथ की तरफ। पहले क्या था कि ग्रोथ की तरफ जा रही थी, बहुत सारी ऑर्डर्स इनको कंप्लीट करने होते थे, बैंक से ये लोग लोन उठाते थे और बाद में प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते थे। जब पैसा आता था तब वो बैंक को चुकाने की कोशिश करते थे, तब तक भैया बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग लग जाती थी इनकी। लेकिन अब कंपनी जो है वो प्रॉफिट की तरफ जा रही है, मतलब कि उन्हीं प्रोजेक्ट पर बिड कर रही है जहाँ पर उनको अच्छा खासा मार्जिन मिल रहा है। अगर बात करें इस कंपनी को लेकर तो भैया रेवेन्यू में जंप आया है, नेट प्रॉफिट में पैंतालीस परसेंट का जंप आया इस बार। हालांकि रेवेन्यू ड्रॉप हुआ है थोड़े बहुत पिछले साल से अगर हम कंपेयर करते हैं तो ही। और जहां तक अगर हम बात करने जाएं तो Suzlon Energy remain positive despite an exceptional loss. देखो अगर हम बात करेंगे इस बार तो एक 35 करोड़ का एक्सेप्शनल लॉस भी हुआ है। अगर वो ना हुआ होता तो शायद इनका प्रॉफिट 140 करोड़ के आसपास का होता। तो ये एक अच्छी बात है, ये इस बार का जो एक्सेप्शनल लॉस हुआ है उसके बावजूद भी पॉजिटिव रहा है सुजलॉन का शेयर। और जहाँ तक बात करें इनके एबिटा की बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा इंक्रीज़ देखने को मिला है, 15.90 का रहा है जो पहले 11.90 के आसपास का हुआ करता था। और जहाँ तक बात करी जाए मैनेजमेंट को लेकर, तो मैनेजमेंट को लेकर जो कंपनी के वाइस चेयरमैन है गिरीश तंती, उनकी तरफ से स्टेटमेंट भी आया है कि during the quarter we have further seen policies that strengthen the sector to drive India's green transition like the concrete guidance. तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, गवर्नमेंट भी हेल्प कर रही है और गवर्नमेंट चाहती है कि भैया ज़्यादा से ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो ग्रीन की तरफ स्विच हो जाए, और ऐसा होगा आने वाले टाइम में। और जो कंपनी सबसे पहले इसको करने में कामयाब रहेगी उनको फ़ायदा होगा। अभी बहुत सारी कंपनियां भैया विंड एनर्जी की तरफ जा रही है और भैया टर्बाइन वगैरह बनाने के लिए यही कंपनी है जो अच्छा खासा एक्सपीरियंस रखती है। अदानी ग्रीन को भी भैया इन इनसे ऑर्डर मिला है, मतलब हाँ अदानी ग्रीन से भी इनको ऑर्डर मिला है। और जहाँ तक बात करें सुजलॉन की, तो देखिए कंपनी का जो मार्केट कैप है वो 44,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है, पी हालांकि 86 का है। देखो महंगा डेफिनेटली है ये, लेकिन अगर नंबर्स लगातार इनके बढ़ते रहे तो ये इसको भी एडजस्ट कर लेगा, लेकिन डेफिनेटली आप इसको सस्ता तो नहीं कर सकते, महंगा है। एक दिक्कत ये भी है कि भैया कंपनी डिविडेंड हालांकि पे नहीं कर रही, हालांकि ये दिक्कत नहीं है, लेकिन ये अच्छी बात है क्योंकि कंपनी लगातार अभी प्रॉफिट की तरफ जाने की कोशिश करेगी, तो मुझे नहीं लगता है कि एटलीस्ट आने वाले 4-5 साल तक तो आपको डिविडेंड यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर चीज़ें बेहतर होगी तो शायद वो दे भी देंगे। लेकिन जहाँ तक अगर आप नंबर्स की बात करेंगे तो हाँ अभी लास्ट क्वार्टर के नंबर डेफिनेटली थोड़े बहुत बेटर हैं, उतने भी बुरे नहीं हैं, लेकिन पहले भी इतने ही थे रेवेन्यू के हिसाब से, लेकिन प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट आया है, ये एक अच्छी बात है कि प्रॉफिट में इनका अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिला। 102 करोड़ का प्रॉफिट आया है जो पिछले साल तक 50-60 करोड़ के आसपास में सिमटा हुआ था। जहां तक बात करें शेयर होल्डिंग की, तो एक नेगेटिव चीज़ यही है कि प्रमोटर के पास ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर नहीं है और प्रमोटर ने एक्चुअली में बिकवाली भी करी है सितंबर क्वार्टर में। 14.50% की जो होल्डिंग थी वो 13.29 पर आ चुकी है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि प्रमोटर की पहले 80.77% की होल्डिंग गिरवी थी, अब कुछ भी गिरवी नहीं है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि भैया चलो होल्डिंग कम हुई लेकिन फिर भी शेयर्स गिरवी अब कुछ भी नहीं है। हालांकि पब्लिक ने बड़ी बिकवाली करी यहाँ पर 71.78 से घटकर 66 पर आ गए, जबकि एफ आई एस ने खरीदारी करी है 6.81 से 9.98 पर आ गए। और म्यूचुअल फंड्स ने बहुत बड़ी खरीदारी करी। आप देखो पिछले दो क्वार्टर से म्यूचुअल फंड्स यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं, 0.08 से 0.74 पर आए, फिर 4.70 पर आ गए। तो देखिए बड़े फंड हाउस की जो एंट्री हुई है वो भी एक बहुत बड़ी वजह है कि सुजलॉन के शेयर में आपको इतनी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है।
ये सबसे बड़ी वजह है कि भैया बड़े फंड हाउस की एंट्री हो रही है, बड़ी क्वांटिटी में खरीदारी हो रही है, प्रमोटर भैया अपने गिरवी रखे हुए शेयर्स को छुड़ा रहे हैं, नंबर्स अच्छे रिप्रेजेंट हो रहे हैं, डेट इन्होंने चुकाया है, और ये चीज़ें जब साथ में आती है तो भाई साहब शेयर प्राइस में तेज़ी ऑटोमेटिकली आपको देखने को मिल जा रही है और मिल भी रही है। ये एक अच्छी बात है, कोई बुरी चीज़ नहीं है। तो ओवरऑल जो नंबर आए हैं वो अच्छे हैं और जिसके चलते आज पाँच परसेंट का अपर सर्किट सुजलॉन के शेयर में लगा है। और मुझे लगता है कि जब भी यहाँ पर दस बारह परसेंट, पंद्रह बीस परसेंट का डिक्लाइन आएगा, बाय ऑन डिप्स के मौके हमेशा बनेंगे, क्योंकि फंडामेंटल्स धीरे धीरे इनके बेहतर होते नज़र आ रहे हैं। देख अगेन मैं कह दूँ, डिस्क्लेमर दे दूँ कि भाई साहब याद रखिएगा, ये कहना कि यहाँ पे मतलब अपर हैंड बन चुका है, ऐसा नहीं होने वाला है। बीच बीच में थोड़ा बहुत झटका खाएगा ये, उसके बाद ऊपर जाएगा ये। तो ये ट्रेंड अभी भी जारी रहने वाला है। उम्मीद करते हैं कि कंपनी धीरे धीरे एक अच्छी पोजीशन पर आ जाए और जिस तरीके से ग्रीन एनर्जी की तरफ हम मूव कर रहे हैं उसका एक एडवांटेज डेफिनेटली इसको मिल रहा है। तो ये तो हुई सुजलॉन की बात। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जिनमें से एक है स्टॉक रिसर्च रिपोर्ट। कई सारी ब्रोकरेज हाउसेज भैया अपने रिसर्च रिपोर्ट पब्लिश करती है कि कौन से स्टॉक्स उनको पसंद है, तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे कि H D F C securities ने ए सी सी में बाय करने की सलाह दी है। इतना ही नहीं, अंबुजा में भी उनका बाय कॉल है, कितना टारगेट है वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा, क्यों बाय करने की बात करी है उसकी भी रिपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो जब तो जाइए इस फीचर का फ़ायदा उठाइए और लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.